नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आईपीओ में अप्लाई कैसे किया जाता है। हम में से बहुत से लोग आईपीओ में निवेश करना चाहते हैं, लेकिन उनको यह पता नहीं होता है कि आईपीओ में अप्लाई कैसे किया जाता है। तो आज हम लाइव डेमो देखेंगे कि आईपीओ में अप्लाई कैसे किया जाता है। आईपीओ में अप्लाई करने के दो तरीके होते हैं। फर्स्ट होता है नेट बैंकिंग के थ्रू और सेकंड होता है यूपीआई के थ्रू। हम दोनों ही तरीकों से आईपीओ में अप्लाई करेंगे। सबसे पहले हम नेट बैंकिंग के थ्रू आईपीओ में अप्लाई करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, हम में से बहुत से लोगों के पास या हमारे रिलेटिव में किसी न किसी के पास एसबीआई का अकाउंट होता ही है, तो इसीलिए हम एसबीआई नेट बैंकिंग के थ्रू आईपीओ में अप्लाई करेंगे। सबसे पहले हम गूगल क्रोम में अपना नेट बैंकिंग ओपन कर लेंगे। अगर आप मोबाइल से करना चाहते हैं तो उसमें डेस्कटॉप मोड को ऑन कर लेंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि अभी हमारा नेट बैंकिंग ओपन हो गया है। यहाँ एक ऊपर ऑप्शन आपको दिख रहा होगा ई सर्विस, इस पर हमें क्लिक करना है। यहाँ नीचे आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा demat and A S B A application supported by block amount, इस वाले ऑप्शन पर हमें क्लिक करना है। तो अभी हमारे सामने एक नया पेज ओपन होगा। यहाँ एक ऑप्शन आपको दिख रहा होगा A S B A service I P O. यहाँ नीचे दो ऑप्शन है, एक है इक्विटी आईपीओ और एक है डेट आईपीओ। तो हमें इक्विटी वाले आईपीओ में अप्लाई करना है। ये आपको दिख रहा होगा आईपीओ इक्विटी, तो इस पर हमें क्लिक करना है। तो यहाँ ऑप्शन दिख रहा होगा apply आईपीओ, ठीक है, एक्सेप्ट, इस पर क्लिक करना है। यहाँ आप देख सकते हैं कि आईपीओ का लिस्ट आ गया है। जो जो आईपीओ ओपन है वो आपको यहाँ पर शो करेगा। जैसे ग्लैंड फार्मा का आईपीओ अभी ओपन है तो हमें इसी में अप्लाई करना है। तो हमें इसको सेलेक्ट करके गो पे क्लिक करना है। तो आईपीओ के टर्म एंड कंडीशन को आप यहाँ पढ़ कर एक्सेप्ट पे क्लिक करेंगे। तो चलिए हम करते हैं। यहाँ एक ऑप्शन आपको पूछ रहा है सेलेक्ट कैटेगरी, यहाँ इंडिविजुअल वाला जो ऑप्शन है इसको सेलेक्ट करेंगे हम। तो अभी आप देख सकते हैं कि आईपीओ का डिटेल आपके सामने पूरा ओपन हो गया है कि कैटेगरी आपका जो इंडिविजुअल है, ठीक है, कंपनी का नाम आप यहाँ देख सकते हैं। उसके बाद इसका जो आईपीओ का इशू ओपन डेट है वो यहाँ आप देख सकते हैं कि सेलेक्ट कैटेगरी हमने इंडिविजुअल सेलेक्ट किया हुआ है। कंपनी का नाम ग्लैंड फार्मा है। उसके बाद जो है इशू जो ओपन हुआ वह नाइन्थ नवंबर को ओपन हुआ है। क्लोज डेट जो है वह है इलेवेंथ नवंबर। इस आईपीओ में मिनिमम जो बिड क्वांटिटी है वो दस है और बिड मल्टीपल जो है वो भी दस ही है, ठीक है। दस दस के मल्टीपल में आप अप्लाई कर सकते हैं। आईपीओ का जो लोअर प्राइस बैंड है वो चौदह सौ नब्बे रुपया है और जो अपर प्राइस बैंड है वो आपका पंद्रह सौ रुपया है। तो ये कुछ आईपीओ का डिटेल आप यहाँ पढ़ के आप उसके बाद नीचे आप अप्लाई कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर सेलेक्ट कैटेगरी में हमने इंडिविजुअल कर रखा है, ठीक है। अप्लीकेंट का नाम जो अप्लाई कर रहा है उसका नाम होना चाहिए, पैन नंबर और कंफर्म पैन नंबर। जिस भी नाम से डीमेट अकाउंट ओपन है उसी का नाम को यहाँ आपको एंटर करना है और वही पैन नंबर उसी पैन नंबर को कंफर्म करना है, ठीक है। उसके बाद ट्रांजैक्शन टाइप, दो तरह के ट्रांजैक्शन टाइप है, एक है एन एस डी एल और एक है सी डी एस एल। हमको सी डी एस एल को सिलेक्ट करना है। जितने भी डीमेट अकाउंट होते हैं नॉर्मली वो सारे सी डी एस एल में ही ओपन होते हैं। सिलेक्ट रजिस्टर अप्लीकेंट, तो अगर आपने पहले कभी आईपीओ अप्लाई किया होगा तो आपका पूरा डिटेल यहाँ पर सेव रहता है। चलिए हम आपको दिखाते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं, तो यहाँ जो लिखा हुआ है nick name of the applicant, तो यहाँ आपको सेलेक्ट करना है। अप्लीकेंट का पूरा डिटेल यहाँ पर फिलअप हो चुका है। अप्लीकेंट का नाम, PAN number, confirm PAN number और ये सी डी एस एल। यहाँ एक ऑप्शन और आपको दिख रहा होगा beneficiary D P account number. ये सोलह अंक का एक नंबर होता है जो आपका डीमेट अकाउंट नंबर है। जब आपको आईपीओ में शेयर अलॉट होंगे तो आपका जो शेयर है वह इसी अकाउंट में डिपॉजिट होगा। अगर बात करें कि यह डीपी अकाउंट नंबर कहाँ मिलता है, तो जब आप अपने डीमेट अकाउंट को ओपन करेंगे तो वहाँ जो आपका प्रोफाइल है, यहाँ आप देख सकते हैं डीपी आईडी लिखा हुआ है जो आपका ये नंबर है, तो यहाँ आप देखकर उसको फिलअप कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ आपको तीन बिड मिलते हैं, जैसे cut off price, quantity, price और बिड वैल्यू। तो आपको ये बिड वन सेलेक्ट करना है। दस से कम क्वांटिटी में आप शेयर अप्लाई नहीं कर सकते हैं। दस क्वांटिटी हमने यहाँ टाइप कर दिया और यहाँ जो प्राइस है वो पंद्रह सौ रुपये ही रखा गया है। इसको आप चौदह सौ नब्बे तक कर सकते हैं, लेकिन जो लास्ट अमाउंट है पंद्रह सौ उसको ही रखना अच्छा होता है। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि हमारा जो बिड वैल्यू है वह पंद्रह हज़ार रुपये का है। उसके बाद सेलेक्ट डेबिट अकाउंट नंबर, आपका अकाउंट सेलेक्ट करने को कहा जाता है जो ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाता है। अब यहाँ सबमिट पे आप क्लिक कर सकते हैं। उससे पहले आप अगर आपको कुछ चेक करना है तो एक बार फिर से आप चेक कर सकते हैं। सब कुछ चेक करने के बाद आप सबमिट कर सकते हैं। जो आईपीओ का डिटेल है वो आप यहाँ पर चेक कर लो। उसके बाद सब कुछ सही होने पर, जैसे दस क्वांटिटी में हमने अप्लाई किया है, ठीक है, पंद्रह हज़ार रुपया मिनिमम वैल्यू है। सब कुछ चेक करने के बाद हम कंफर्म पे क्लिक करेंगे। उसके बाद एक ओ टी पी आपके नंबर पे आएगा, वो ओ टी पी आप यहाँ पर टाइप कर देना। तो अभी आप देख सकते हैं कि हमारा यहाँ जो एप्लीकेशन है वह सक्सेसफुली सेंड हो चुका है। Your request for I P O is registered Lee is marked successfully on your account for the bid value. तो हमारा जो आईपीओ है वो सक्सेसफुली सबमिट हो गया है। अब जब भी हमें आईपीओ अलॉट होगा वह शेयर सीधे हमारे डीमेट अकाउंट में आ जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों इस तरह हम नेट बैंकिंग के थ्रू आईपीओ में अप्लाई कर सकते हैं। अब हम देखते हैं कि यूपीआई के थ्रू आईपीओ में अप्लाई कैसे करते हैं। तो सबसे पहले हम अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर लेंगे। तो अभी हम Upstox के डीमेट अकाउंट को ओपन किए हैं।
यहाँ आपको ऊपर थ्री डॉट दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करेंगे। यहाँ आपको ऊपर फर्स्ट ऑप्शन दिख रहा होगा अप्लाई फॉर I P O, तो इस पर हम क्लिक करेंगे। इसमें जो आईपीओ ओपन है वो हमारे सामने आगे आ जाए। तो अभी आप देख सकते हैं कि ग्लैंड फार्मा लिमिटेड का आईपीओ ओपन है। इसके डिटेल पे अगर हम क्लिक करते हैं तो हमें सबसे पहले अपने डीमेट अकाउंट में लॉगिन करने को कहा जाएगा। तो चलिए हम अपने अकाउंट में लॉगिन कर लेते हैं। तो सबसे पहले अपने छः डिजिट का लॉगिन आईडी जो है वो एंटर करेंगे। उसके बाद पैन नंबर एंटर करेंगे। फिर उसके बाद आपका डेट ऑफ बर्थ आपसे पूछा जाएगा। तो चलिए हम अपना डेट ऑफ बर्थ एंटर करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि हम अपने अकाउंट में अभी लॉगिन हो चुके हैं। तो फिर अब हम इस आईपीओ वाले डिटेल पे क्लिक करेंगे तो हम नेक्स्ट पेज में आ जाएंगे।
यहाँ इन्वेस्टर टाइप में इंडिविजुअल को सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद एंटर यूपीआई वाले ऑप्शन में अपना यूपीआई आईडी एंटर करेंगे। तो चलिए हम एंटर करते हैं।
तो हमने अभी अपना यूपीआई आईडी एंटर कर दिया है। अब कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। आईपीओ के लिए बिड कर सकते हैं। यहाँ यूज कटअप पे क्लिक करके क्वांटिटी लोट दस का ही देना है आपको। अगर दस के लोट में अप्लाई करना है, अगर बीस के लोट में करना है तो बीस के, ऐसे करके दो तीन बिड कर सकते हैं आप। कंफर्म एंड अप्लाई करने के बाद आपको यह मैसेज दिखेगा, आईपीओ एप्लीकेशन सक्सेसफुली सेंड। इसका यह मतलब नहीं है कि आपकी बिड सक्सेसफुली अप्लाई हुई है। इसके बाद आपको एन पी सी एल की ओर से एक एस एम एस आएगा, साथ ही आपके यूपीआई ऐप पर भी एक नोटिफिकेशन आएगा, जिस पर क्लिक करने के बाद पंद्रह हज़ार रुपये की एक अमाउंट आएगी। वहां पर जाके आपको जिस बैंक से पेमेंट करना है उस बैंक को आप सेलेक्ट कीजिए, अपना यूपीआई पिन एंटर कीजिए और प्रोसीड कीजिए। उसके बाद आपके अकाउंट से वह पर्टिकुलर अमाउंट ब्लॉक हो जाएगी। दोस्तों, जब आप आईपीओ के लिए अप्लाई करते हैं तो उस वक्त आपके अकाउंट से वह अमाउंट डिडक्ट नहीं होता है, बल्कि सिर्फ ब्लॉक हो जाती है, यानी आप उस अमाउंट को बैंक से निकाल नहीं सकते हैं। तो आईपीओ में अप्लाई करने के कुछ दिन के बाद शेयर्स की अलॉटमेंट होती है। उस अलॉटमेंट में आपको शेयर्स मिलते हैं तो फिर वह अमाउंट आपके बैंक अकाउंट से डिडक्ट हो जाएगी और शेयर्स आपके डीमैट अकाउंट में चले जाएंगे।
और अगर आपको आईपीओ में शेयर्स की अलॉटमेंट नहीं होते हैं तो आपकी वह ब्लॉक हुई अमाउंट अनब्लॉक हो जाएगी, यानी आप उसे फिर से बैंक अकाउंट से निकाल सकते हैं।
तो दोस्तों, ये दो तरीके थे जिसके माध्यम से आप आईपीओ में अप्लाई कर सकते हैं, एक नेट बैंकिंग के माध्यम से और दूसरा था यूपीआई के माध्यम से। हमें उम्मीद है कि यह वीडियो आपके लिए यूजफुल साबित होगा। अगर आपको एक बार में समझ में नहीं आता है तो वीडियो को दोबारा प्ले करके और बीच-बीच में पॉज करके देखेंगे तो आपको स्टेप बाय स्टेप सारा प्रोसेस जो है वो क्लियर हो जाएगा और आप आईपीओ में बिना कोई रुकावट के अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको Zerodha या Upstox में अपना डीमैट अकाउंट ओपन कराना है तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से जाके अपना डीमैट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। दोस्तों, हमें उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे आपको हमारे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। हम आगे भी ऐसे ही फाइनेंस और शेयर मार्केट से रिलेटेड वीडियो बनाते रहते हैं। हमारा ये वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तब तक आप जहाँ भी हैं स्वस्थ रहें और खुश रहें। धन्यवाद।